परिलोक में बहुत सारी परियां एक साथ हंसी खुशी मिलजुल कर रहती थी। वहीं एक सुनहरी नाम की परी थी। वो सुंदर सुंदर फूल बेचकर अपना गुजारा करती थी। सुनहरी के फूल बहुत ताजे और सुंदर होते थे। उनकी खुशबू सभी परियों को बहुत पसंद आती थी। सुनहरी तो ये फूल बेचकर बहुत पैसे कमा रही है, जबकि ये फूल तो मेरे बगीचे के हैं। अगर मैं चाहूँ तो मैं भी इन्हें बेचकर बहुत सारे पैसे कमा सकती हूँ। आखिरकार ये बगीचा मेरा है, ये सारे फूल मेरे हैं। मैं अपने फूल सुनहरी को मुफ्त में क्यों दूँ? सुनहरी, तुम्हारे फूल बहुत ताजे और सुंदर होते हैं। मैं हमेशा तुमसे ही फूल लेती हूँ। कल मेरा जन्मदिन है, क्या तुम कल मेरा घर सजाने आ सकती हो अपने इन सुंदर फूल से? मैं इसके लिए तुम्हें पूरे एक लाख रुपए दूंगी। शुक्रिया तारीफ के लिए। और क्यों नहीं, मैं तुम्हारा घर सजाने जरूर आऊंगी। तुम्हें जिस भी तरह के फूल पसंद है तो मुझे बता दो, मैं कल वो फूल लेकर तुम्हारे घर आ जाऊंगी। सुनहरी, मुझे लाल रंग के गुलाब बहुत पसंद है, तुम वही लेकर आना, उनसे ही मेरे पूरे घर को सजाना। मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी। तुम फिक्र मत करो, मैं समय पर वहाँ पहुँच जाऊंगी। ये कहकर वो परी चली जाती है। सुनहरी भी रात में अपने घर आ जाती है। सुनहरी, आज तुमने कितना समय लगा दिया घर आने में? कहाँ थी तुम अब तक? मैं तुम्हारा कब से इंतजार कर रही थी। माँ, मुझे आज एक ऑर्डर लेने में वक्त लग गया। जानती हो, मुझे पूरे एक लाख रुपए का ऑर्डर मिला है। बस ये ऑर्डर कल पूरा हो जाए, फिर उन पैसों से मैं आपका आंखों का इलाज करा लूंगी। सुनहरी, ये तो बहुत अच्छी खबर है, मैं भी बहुत खुश हूँ। और वैसे भी कल मेरी आंखों का ऑपरेशन कराने का आखिरी दिन है। अगर कल तक मेरी आंखों को इलाज नहीं मिला तो मैं कभी देख नहीं पाऊंगी। नहीं माँ, ऐसी बात मत करो, अब हमारी सारी परेशानी दूर हो जाएंगी। कल मैं आपकी आंखों का इलाज करा लूंगी। चलो माँ, अब खाना खाकर सो जाते हैं, कल मेरे लिए बहुत बड़ा दिन है। सुबह जब सुनहरी फूल लेने के लिए बगीचे में जाती है तो देखती है कि वो बगीचा बंद है। इस बगीचे को बंद किसने किया? ये तो कभी बंद नहीं होता, फिर आज ये बंद क्यों है? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। तभी वहाँ सौम्या परी भी आ जाती है।
ये बगीचा मैंने बंद किया है क्योंकि ये मेरा बगीचा है और तुम अब यहाँ से कोई भी फूल नहीं ले जा सकती। ये तुम क्या कह रही हो सौम्या? मैं तो हमेशा से यहीं से फूल लेती हूँ। भले ही ये बगीचा तुम्हारा हो, पर इसके फूल मेरे हैं। मैंने इन पौधों को बड़ा किया है, मैं रोज इनकी देखभाल करती हूँ, जिस वजह से आज इनमें इतने सुंदर सुंदर फूल आए हैं। तुम मुझे इन्हें ले जाने से नहीं रोक सकती। तो तुम्हें यहाँ अपने फूल नहीं लगाने चाहिए थे, ये जानते हुए कि ये बगीचा मेरा है। अब आज से तुम यहाँ से कोई भी फूल नहीं ले जा सकती, समझी तुम? और दोबारा मेरे बगीचे में मत आना। देखो, ऐसा मत करो, आज मुझे एक बहुत बड़ा ऑर्डर पूरा करना है। उन पैसों से मुझे अपनी माँ के आंखों का इलाज कराना है। तुम सिर्फ आज मुझे यहाँ से फूल ले जाने दो। मैं वादा करती हूँ, मैं यहाँ वापस नहीं आऊँगी। पर आज मेरा यहाँ से फूल ले जाना बहुत ज़रूरी है। तुम अगर अपना ऑर्डर पूरा करोगी, इससे मुझे क्या मिलेगा? मैं तुम्हें यहाँ से कोई फूल नहीं ले जाने दूंगी। अब तुम यहाँ से चली जाओ। इस तरह सुनहरी बहुत दुखी होकर वहाँ से चली जाती है। अब सौम्या फूल लेकर बेचना शुरू कर देती है और सुनहरी का ऑर्डर पूरा करने के लिए निकल जाती है, जिससे उसे पूरे एक लाख रुपए मिल जाते हैं। अब आज से सारी कमाई मेरी होगी। इन फूलों की मदद से मैं एक दिन बहुत अमीर बन जाऊंगी। वहाँ सुनहरी मायूस होकर रो रही होती है। ये मेरे साथ क्या हो गया? अब मैं क्या करूंगी? मुझे कैसे भी करके आज माँ के आंखों का ऑपरेशन कराना था। अब मैं माँ को क्या जवाब दूंगी? सुनहरी ये सब सोच रही होती है। तभी वो देखती है एक फूल मुरझा रहा था। तभी सुनहरी कहती है, तुम बिल्कुल फिक्र मत करो, मेरे होते हुए तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, तुम अभी बिल्कुल ठीक हो जाओगे। ये कहकर सुनहरी उस फूल की देखभाल करती है, जिससे वो फूल फिर से ठीक हो जाता है और एक सुंदर परी में बदल जाता है। आप कौन हैं? मैंने कभी आपको परिलोक में नहीं देखा। सुनहरी, मैं एक फूलों की परी हूँ और मैं फूलों की दुनिया में रहती हूँ। मैं ये बात अच्छी तरह से जानती हूँ कि तुम फूलों की कितनी देखभाल करती हो। आज भी तुमने एक फूल को मुरझाने से बचाया, इसलिए मैं यहाँ तुम्हारी मदद करने के लिए आई हूँ। पर आप मेरी मदद कैसे करोगी? मैं बहुत परेशान हूँ। मेरे पास अब कोई भी फूल नहीं है जिन्हें मैं बेचकर अपना गुजारा कर सकूँ। आज मुझे किसी भी तरह अपनी माँ के आंखों का ऑपरेशन कराना था, मैं वो भी नहीं कर पाई। सुनहरी, इस तरह मायूस मत हो। मैं तुम्हें एक जादुई बगीचा दे रही हूँ जिसमें सभी फूल सोने और चांदी के हैं। ये बगीचा सिर्फ तुम्हारा है, तुम इसका ख्याल रखना। ये तुम्हें हमेशा सोने और चांदी के फूल देगा। और सबसे जरूरी बात, इस बगीचे में तुम्हारे अलावा कोई और नहीं आ पाएगा। शुक्रिया फूलों की परी, आपका ये एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगी।
अगर आप समय पर यहाँ नहीं आती तो ना जाने क्या हो जाता। अब मैं चलती हूँ सुनहरी, हमेशा इसी तरह पेड़ पौधों का ख्याल रखना। इतना कहकर वो परी वहाँ से चली जाती है। अब सुनहरी खुश होकर अपने जादुई बगीचे से फूल लेकर बेचने के लिए चली जाती है। सुनहरी के फूल इतने सुंदर और कीमती थे कि वो तुरंत बिकने लगते हैं। सबको सुनहरी के सोने और चांदी के फूल बहुत पसंद आते हैं। अरे सुनहरी, तुम्हारे पास ये सोने चांदी के फूल कहाँ से आए? ये तो बहुत सुंदर है। ये फूल मेरे जादुई बगीचे के हैं जो मुझे फूलों की परी ने दिए हैं। ये जादुई फूल हमेशा इसी तरह खुशबू देंगे और कभी खराब नहीं होंगे। ये तो बहुत अच्छी बात है सुनहरी, मुझे भी ये फूल चाहिए। तुम मुझे भी ये सोने चांदी के फूल दे दो। हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम्हें जितने भी फूल चाहिए तुम ले लो मुझसे। इस तरह सुनहरी वो जादुई सोने और चांदी के फूल बेचकर बहुत अमीर हो जाती है और वो अपनी माँ की आंखों का इलाज करा के एक बहुत बड़े घर में एक आलीशान जिंदगी जीने लगती है। वहीं दूसरी तरफ सौम्या के बगीचे के फूल मुरझा जाते हैं, जिन्हें अब कोई भी खरीदना नहीं चाहता। तभी वहाँ एक परी आती है। मुझे मेरे एक लाख रुपए वापस करो। मेरे जन्मदिन पर तुमने जो फूल लगाए थे वो जन्मदिन शुरू होने से पहले ही मुरझा गए, जिस वजह से मेरी बहुत बेइज्जती हुई। तुम्हें फूलों की जरा भी जानकारी नहीं है। अब जल्दी से मेरे पैसे वापस करो। वैसे भी ये ऑर्डर मैंने सुनहरी को दिया था, तुम्हें नहीं। तुमने आकर बहुत बेकार फूल लगाए। अगर तुम मेरे पैसे वापस नहीं करोगी तो मैं इसकी शिकायत रानी परी से करूंगी और तुम्हें सजा तक दिलवाऊंगी। ये सब सुनकर सौम्या डर जाती है और वो उस परी के पूरे पैसे वापस कर देती है, जिसके बाद सौम्या के हाथ कुछ भी नहीं लगता।
अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। अच्छा, अब हम मिलेंगे अगली कहानी के साथ।